स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं इंडिया वर्सेस हांगकांग के बीच में जो चौथा asia cup का यहाँ पे मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। वैसे देखा जाए तो सिर्फ एक औपचारिकता अनुसार ये मुकाबला खेला जाएगा, लेकिन अब है भाई asia cup का मुकाबला, हांगकांग की team क्वालिफाई करके आई है तो हो सकता है कुछ मतलब टक्कर दे। तो ऐसे में क्या कुछ हो सकता है, इंडिया में क्या कुछ पॉसिबल चेंजेस हो सकता है और क्या प्लेइंग 11 hong kong का हो सकता है, वीडियो में हम लोग फुल डिस्कस करेंगे। तो without wasting your time video को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले गाइज आप लोगों को बता दूं, प्लीज़ स्किप मत करो, एक मिनट बात सुन लो। देखो ये telegram का चैनल है, प्लीज़ आप लोग यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। जुड़ने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो वीडियो देख रहे हो पहले लाइक कर देना, चैनल पे होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। बाकी telegram में आप लोग आना, अपने क्रिक 2580 लिख कर सर्च कर लेना, क्रिक 2580, ठीक है। बाकी कई ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल क्रिएट किया हुआ है, तो आप लोग कहीं गलत जगह ना जाओ, तो इस वजह से बता रहा हूँ। जैसे ही सर्चिंग से आना, सबसे पहले पिंड मैसेज देख ला अपना, आ, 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 पिंड मैसेज आप लोग देख लीजिएगा, 6 जून का यहाँ पे मैसेज पिन किया होगा, मतलब तो आप सही जगह पे आए हो। बाकी वीडियो जो देख रहे हो उसके डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में भी चल जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू भी आ सकते हो। और अगर गाइस कम सब्सक्राइबर आप लोगों को यहाँ पे दिख रहे हैं तो मैं बता दूं कि 1 लाख के समथिंग का भी यहाँ सब्सक्राइबर हुआ करते थे, लेकिन जब ठंडी चल रहा था तो बिग बैश लीग जब स्टार्ट हुआ था तो स्ट्राइक आ गई थी चैनल पे, तो बिन बताए यहाँ पे ड्रीम इलेवन का, सॉरी ड्रीम इलेवन का नाम लेने की वजह से telegram और यूट्यूब दोनों चैनल डिलीट कर दिया गया था, जहाँ पे 1 लाख सब्सक्राइबर थे। बट कोई नहीं, आप लोग सपोर्ट करना, होप हम लोग उतना फिर से कर लिया जाएगा। गाइस यहाँ पे जुड़ने के काफ़ी बेनिफिट है, देखोगे तो 7 मुकाबले पिछले अल्ट्रा क्लीन स्वीप मैंने आप लोगों को यहाँ पे करवाया है। जो लोग यहाँ पे जुड़े होंगे वो खूब मजा ले रहे होंगे, बाकी आप लोग भी आ जाना। बाकी चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए चौथा asia cup का मुकाबला 31 अगस्त 7:30 बजे अपने भारत टाइम अनुसार ये मुकाबला शाम को खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट मैं आप लोगों को बता दूं गाइस, तो देखिए पिछला मुकाबला जैसे कि हम लोगों ने देखा था गाइस, सेम इसी मुकाबले मतलब वेन्यू पे खेला गया था इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच में, तो उसमें हुआ यह था 7 विकेट कुल पेसर ने निकाले थे। देखिए 7 विकेट पेसर ने तो पूरे ऑल आउट किए थे पाकिस्तान team को, लेकिन जो 7 विकेट मिला था वो बाउंसर पे मिला था, मतलब छोटी बॉल पे मिला था। ऐसे में यहाँ से पिच से आप लोग ये समझ सकते हो कि अच्छी खासी बाउंस मिलेगी, और फिर से अगर बाउंसर बॉलर दाबते हैं तो वैसे भी देखिए हांगकांग की team 95% मान लीजिए कि ऑल आउट हो सकती है। तो वैसे में इंडिया के बॉलर तो वैसे भी इंपॉर्टेंट है और पेसर ऐसे में काफ़ी बेहतर करके दे सकते हैं। बाकी वेन्यू दुबई वाला ही रहने वाला है, तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। हाँ टी ट्वेंटी देखते हैं यहाँ पे क्या कुछ होता है। देखिए टो, टोटल 77 मुकाबले खेले गए हैं, पिछला मुकाबले को इंक्लूड करके मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ऐसे में हुआ यह है, बैटिंग फर्स्ट करने वाली team ने 36, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली team ने 40 मुकाबले को वन किया। वहीं गाइज यहाँ पे एक मुकाबला टाई रहा है और एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 143 रन है और हाईएस्ट स्कोर जो कि श्रीलंका की team ने बनाया है 211 रन यहाँ पर 3 विकेट के नुकसान पर, और लोएस्ट स्कोर यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ का team का है जो महज 55 रन बना के ऑल आउट हो गई है।
स्कोरिंग पैटर्न पर हम लोग नजर डालते हैं क्या कुछ स्कोर होता है जब जब यहाँ पे मुकाबला खेला जाता है। तो डेढ़ सौ से कम तैंतालीस बार स्कोर बना है, डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में उन्नीस बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में नौ बार स्कोर बना है और एक सौ नब्बे से कम भी यहाँ पे छः बार, मतलब एक सौ नब्बे से ज़्यादा छः बार स्कोर बना है। तो देखिए ऐसे में आप लोग ये मान के चल सकते हो गाइस, अगर हांगकांग की टीम पहले खेलती तो ये स्कोर एक सौ बीस से लेकर एक सौ पचास तक मान के चल सकते हो। लेकिन वहीं अगर बात करते हैं अपनी भारत की टीम पहले खेलेगी तो ये स्कोर एक सौ अस्सी से लेकर दो सौ प्लस भी आप लोग मान के ईजिली चल सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को मालूम है इंडिया की टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और काफ़ी फेवर रखने वाली इस मुकाबले में। बात करते हैं क्या कुछ इंडिया की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है with recent match score card के साथ। तो पिछले मुकाबले में रोहित शर्मा जो टीम के कैप्टन, इनके साथ केएल राहुल ओपनिंग करने आए थे। अब भाई रोहित शर्मा ने बारह रन का ही स्कोर किया था और काफ़ी मतलब स्लो भी खेले थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर खेल रहे थे। ऐसे में सिक्स मारने में ये आउट हो गए थे। बाकी के राहुल भैया इनका खाता ही नहीं खुला था, एकदम क्लीन बोल्ड हो गए थे ये नसीम शाह की गेंद पर। बाकी बात करते विराट कोहली का पैंतीस रनों का स्कोर गाइस फाइनली किया इन्होंने और लग रहा था कि टच में आ रहे थे। और देखो अब सामने हांगकांग की टीम है तो हो सकता है इस मुकाबले में कुछ बड़ी पारी खेल सकते हैं। बाकी रविंद्र जाडेजा गाइस जिनको प्रमोट कर दिया गया था, ऐसी उम्मीद नहीं थी, लेकिन पैंतीस रन प्लस बॉलिंग से विकेटलेस गए थे, लेकिन पैंतीस रन इनके काफ़ी ज़्यादा अहम पैंतीस रन थे। बाकी सूर्य कुमार यादव के अट्ठारह रन थे। और मैं बता दूं इंडियन टीम से अगर फॉर्म वाइज देखा जाए तो सूर्य कुमार यादव काफ़ी बेहतर फॉर्म में है अकॉर्डिंग टू इस प्लेइंग इलेवन। बाकी हार्दिक पांड्या तैंतीस रन प्लस बॉलिंग से तीन विकेट निकाले थे और पिछले मुकाबले में मैन ऑफ द मैच थे और काफ़ी बेहतर गाइज इनका परफॉर्मेंस था। इंडियन टीम को कह सकते हो जिताने में इनका बहुत बड़ा रोल था। बाकी दिनेश कार्तिक आए थे जो कि नॉट आउट गए थे, एक ही रन का स्कोर ये कर पाए थे। बाकी भुवनेश्वर कुमार ने गाइस चार विकेट निकाला था। अगर इंडियन टीम की तरफ से हार्दिक पांड्या नॉट आउट मैच नहीं जिता कर जाते तो मुझे लगता है मैन ऑफ द मैच यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार को ही मिलने वाला था। बाकी अर्शदीप सिंह के भी दो विकेट थे और डेथ में बॉलिंग करते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है आईपीएल में डेथ में बॉलिंग करने का, तो ऐसे में ये भी बहुत ही अच्छे बॉलर हो सकते हैं। बाकी आवेश खान की बात करते हैं, एक विकेट इनको मिला था और यूजी चहल यहाँ पे विकेटलेस चले गए थे। अमूमन तौर पे आप देखोगे नहीं चहल विकेटलेस जाएं, लेकिन पिछले मुकाबले में विकेटलेस चले गए थे। बाकी बात करते हैं इंडियन के भारत की तरफ से कौन से प्लेयर ओपनिंग और डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं, तो पहला नाम भुवनेश्वर कुमार के साथ अर्शदीप सिंह को मान सकते हो। डेथ में भी वही सेम आप लोग मान के चलना, भुवनेश्वर और अर्शदीप का अगर हो सके तो हार्दिक और आवेश भी आ सकते हैं, लेकिन आप लोग सेम ही मान के चलना। बाकी बॉलिंग इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता दूं कि इंडिया की तरफ से कौन सा बॉलर अच्छे खासे ओवर कर सकता है और पिछले मुकाबले में किए थे, तो पहला भुवनेश्वर कुमार का नाम मान लेना, देखो दूसरा अर्शदीप सिंह का यहाँ पे नाम मान सकते हो, तीसरा आवेश खान और चहल। बाकी हार्दिक और जडेजा में हो सकता है यहाँ पर ओवर डिवाइड हो, ठीक है, लेकिन पिछले मुकाबले में वैसे हार्दिक पांड्या ने चार ओवर की बॉलिंग की थी और तीन विकेट भी निकाला था। बाकी आई थिंक यहाँ पे जडेजा को बैटिंग ऑलराउंडर खिलाया जा रहा है, तो अगर लेफ्ट हैंडर को खिलाया जा रहा है तो ऐसे में हो सकता है टीम जडेजा को रेस्ट देकर हार्दिक से चार ओवर करवा ले और पंत को यहाँ पे चार नंबर पर खिला लिया जाए, ठीक है। बाकी बात करते हैं दूसरी जो कि हांगकॉन्ग की टीम है गाइज, मैं बता दूँ स्पेशली ये मुकाबला ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए काफ़ी मतलब अहम रहने वाला है।
जैसे कि आप लोग एज अ फैंटेसी प्लेयर बहुत ही अच्छा इसमें अर्न कर सकते हो, क्योंकि हांगकांग जैसी टीम के बारे में काफ़ी कम लोग जानेंगे। इंडिया के इंडिया के बारे में भले से ज़्यादा लोग जानते हैं, लेकिन कम से कम भाई फैंटेसी में चार खिलाड़ी तो आप लोगों को लेना ही पड़ता है दूसरे टीम से भी। तो ऐसे में इनके तरफ से कौन से वो चार खिलाड़ी हो सकते हैं जिनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। देखो सबसे पहले तो मैं इनके तरफ से इनकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन बता दे रहा हूँ, उसके बाद आप लोगों को ओवरऑल प्लेयर्स के रिकॉर्ड भी बताऊँगा। तो इनके तरफ से कैप्टन निजाकत खान के साथ हो सकता है यहाँ पे वसीम मुर्तज़ा ओपनिंग करते हुए दिखे हैं। बाकी बाबर हयात जो कि हो सकता है वन डाउन खेले, किंचित शाह हैं जो कि टीम के वाइस कैप्टन है, इजाज़ खान है, एहसान खान है, स्कॉट मैकेंजी है, आयुष शुक्ला है, जिसान अली है, मोहम्मद गजनफार हैं और धनंजय राव हैं। गाइज इनके तरफ से आई थिंक ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। बाकी यहाँ से बात करते हैं इनके प्लेयर्स क्या स्टेट्स और रिकॉर्ड रखते हैं। तो सबसे पहले इंडिया के प्लेयर्स को ओवरऑल आप लोग यहाँ से रिकॉर्ड देख लो। पिछले मुकाबले में मैंने, मैंने बता दिया था इंडिया पाकिस्तान के मुकाबले में। अगर आप लोग मेरी मुँह ज़बानी सुनना चाहते हो तो मेरी इंडिया पाकिस्तान वाली वीडियो जाकर देख लेना, ठीक है। बाकी मैं बताने लगूंगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो आप लोग ऐसा करो यहाँ से स्क्रीनशॉट कैप्चर करते रहो, ठीक है दोस्तों। बाकी देखो हो सकता है इस मुकाबले में ऋषभ पंत खेल सकते हैं या फिर रवि बिश्नोई भी खेल सकते हैं, क्योंकि वैसे ही समझ सकते हो कि सामने की टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, तो ऐसे में अपना मतलब बेंच के प्लेयर को इंडियन टीम खिला सकती है। बात करते हैं यहाँ से हांगकांग की तरफ से, यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा गाइस, तो यहाँ से मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखो निजाकत खान टीम के कैप्टन है, राइट हैंड बैटिंग करते हैं, लेग ब्रेक कुछ पार्ट टाइम बॉलिंग करके दे सकते हैं, बॉलिंग बहुत ज़्यादा करते नहीं। एज अ बैट्समैन आप अपने टीम में इनको कंसीडर कर सकते हो। इक्यावन मुकाबले में नौ सौ अठहत्तर रन, उन्नीस का बैटिंग से एवरेज है। वहीं बॉलिंग से पाँच ही पारी की हैं गाइस और चार विकेट इन्होंने निकाला है। बॉलिंग काफ़ी कम करते हो, देख सकते हो पचास इक्यावन मुकाबले में मात्र पाँच ही इनिंग में बॉलिंग की है। बाकी किंचित शाह टीम के वाइस कैप्टन है, लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, right arm off break bowling करके दे सकते हैं। तैंतालीस मुकाबले में छः सौ तैंतीस रन, बीस का इनका एवरेज है बैटिंग से। वहीं बॉलिंग से चौबीस पारी में ग्यारह विकेट भी इनके नाम है। फिफ्टी परसेंट मुकाबले में ये आप लोगों को बॉलिंग करके देंगे और फिफ्टी परसेंट मुकाबले में ये बॉलिंग नहीं करते हैं, ठीक है। Aftab Hussain slow left arm orthodox bowling करते हैं, दस मुकाबले में सोलह विकेट इनके नाम है। Ijaz Khan guys right hand batting करेंगे, right arm medium fast bowling करेंगे। सैंतालीस मुकाबले चार सौ चौदह रन, बारह के इनका एवरेज है, सैंतालीस पारी में अंठावन विकेट भी इनके नाम है। गाइस अगर इनके तरफ से मैं बात करूं तो ज़्यादातर खिलाड़ी आप लोगों को ऑलराउंडर ही दिखेंगे, क्योंकि आउट ऑफ जो टेन की टीम होती है उसमें समझ जाओ ना सारे खिलाड़ी मतलब बॉलिंग बैटिंग सब करते हैं, एक्सपेरिमेंट पूरा एक्सपेरिमेंटल मोड में रहती है। आठ आठ नौ नौ खिलाड़ी आप लोगों को बॉलिंग भी कर सकते हैं। बाकी आतिफ इकबाल की बात करते हैं, right arm medium fast bowling करते हैं। इनका गाइस कोई भी मुझको रिकॉर्ड नहीं मिला था, मैंने बहुत ज़्यादा इनके बारे में सर्च किया लेकिन कोई रिकॉर्ड मुझको मिला ही नहीं था। बात करते हैं बाबर हयात जो कि इनके टीम से एक प्रमुख बैट्समैन रहने वाले हैं, बत्तीस मुकाबले में छः सौ अंठावन रन, उनतीस का इनका एवरेज है। बाकी धनंजय राव, राव गाइस देखिए left arm medium fast bowling करते हैं, ना ही टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड मिला था और ना ही मतलब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल वगैरह का कोई रिकॉर्ड मिला था। हाँ डोमेस्टिक का कुछ इनका रिकॉर्ड मिला था। तो देखिए रिसेंट में क्या कुछ करके आ रहे हैं, तो दो विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, दो wicket, right arm रिसेंट फॉर्म है इनका और लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट ये बॉलिंग करते हैं, ठीक है। तो अगर डोमेस्टिक फॉर्म वाइज देखा जाए तो काफ़ी बेहतर ये खिलाड़ी मुझको लग रहे हैं। नौ विकेट निकाल के आ रहे हैं पिछले पाँच मुकाबले में। बाकी बात करते हैं यहाँ से एहसान खान के बारे में, इनके team से कह सकते हो प्रमुख बॉलर हैं, right arm off break bowling करते इकतीस मुकाबले में उनतालीस विकेट इनके नाम है। बाकी Haroon Arshad right hand batting करेंगे, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करेंगे, बाईस मुकाबले तीन सौ सत्रह रन चौबीस का इनका एवरेज है बैटिंग से। वहीं गाइस बॉलिंग से बात करते हैं तो बीस पारी में चौदह विकेट भी इनके नाम है। इनके तरफ से इनके विकेट कीपर के बारे में बता दूं मैं आप लोगों को, स्कॉट मैकेंजी नाम है, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, सत्ताईस मुकाबले दो सौ तैंतालीस रन सत्रह का इनका एवरेज रहने वाला है और काफ़ी नीचे खेलते हैं, ठीक है, एज अ विकेट कीपर हैं लेकिन बहुत नीचे खेलते हैं। और मोहम्मद गजनफार के बारे में बता दूं, ले, लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, तेरह मुकाबले में तेरह विकेट इनके नाम है। बाकी मोहम्मद वहीद का भी गाइस कोई मुझको रिकॉर्ड मिला नहीं था, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं, रिसेंट फॉर्म में आप लोगों को बता देता हूँ, एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट एक विकेट एक विकेट, ठीक है। हो सकता है डेब्यू करते हुए आप लोगों को दिख जाए, इस वजह से मैंने कैप का सिंबल बनाया हुआ है। बाकी यहाँ से हो सकता है, हाँ देखो धनंजय रॉय भी डेब्यू करते हुए दिख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं आयुष शुक्ला के बारे में, पाँच मुकाबले में पाँच विकेट इनके नाम है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। बाकी Ahan Trivedi right arm off break bowling करते हैं, देखो ये भी हो सकता है डेब्यू करते हुए दिख जाए, इनका भी रिसेंट फॉर्म मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी ये भी डेब्यू करते हुए दिख सकते हैं, कैप का सिंबल मैं नहीं बनाया हूँ। तो रिसेंट फॉर्म देखिए, रिकॉर्ड कोई मिला नहीं था, एक विकेट दो विकेट तीन विकेट एक विकेट, ठीक है। वाजिद शाह की बात करते हैं, राइट हैंड बैटिंग करते हैं, इनका रिकॉर्ड देख लीजिए, recent form as a batsman खेलने वाले हैं, जीरो विकेट छः रन बीस रन प्लस एक विकेट और एक रन और सैंतीस विकेट, यहाँ से इनका ये रिकॉर्ड है। बाकी वसीम मुर्तज़ा इनके तरफ से कह सकते हैं एक ऑलराउंडर है, लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं, slow left arm orthodox bowling करके दे सकते हैं। आठ मुकाबले में एक सौ इक्कीस रन इक्कीस का बैटिंग से एवरेज है, वहीं बॉलिंग से आठ पारी में सात विकेट भी इनके नाम है। बाकी इनके तरफ से लास्ट खिलाड़ी जो कि जिसान अली है, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, आठ मुकाबले में एक सौ पाँच रन इक्कीस का इनका एवरेज है। तो होप दोस्तों आप लोगों को देखो यहाँ से हांगकांग के ही प्लेयर के बारे में आप लोगों को समझना है, क्योंकि वैसे भी इंडियन team के प्लेयर के बारे में सारे लोग जानते हैं, ठीक है। तो हांगकांग के प्लेयर के बारे में आप लोग अच्छे से समझ लीजिए, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो आप लोगों की team बनाने में काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो चलते हैं ड्रीम इलेवन पर और देखते हैं इस मुकाबले से रिलेटेड हमारी क्या कुछ team बनकर रेडी हो रही है। दोस्तों बात करते हैं इनके तरफ से विकेट कीपर ऑप्शन से, तो देखिए अगर ऋषभ पंत खेलते हैं तो चार नंबर पे खेलेंगे, दिनेश कार्तिक भी मोस्ट प्रॉब्ली पाँच या छः नंबर पे खेलने वाले हैं। तो विकेट कीपर में भले से एस मैकेंजी नीचे खेलेंगे, कम से कम चार हांगकांग के खिलाड़ी तो लेकर चलना ही है। अब अगर छः नंबर सात नंबर पे भी खेलते हैं तो बैटिंग आने के अच्छे खासे चांसेस है, तो इस वजह से मैंने अपनी team इनको कंसीडर कर लिया है। बाकी बैटिंग सेक्शन से बात करते हैं तो रोहित शर्मा, विराट कोहली, लोकेश राहुल और इनके तरफ से बी है बाबर हयात को मैंने अपने team में ट्राई किया है। अगर ऐसे में ये होता है गाइस इंडिया की team चेज करती है तो हो सकता है मैं विराट कोहली को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर अपनी team में ले लूँ। बाकी ऑप्शन की बात करें तो देखिए सूर्य कुमार यादव रिक्सी हो जाएंगे क्योंकि चार नंबर पर खेलेंगे और क्या मालूम हांगकांग की team अगर एक सौ बीस तीस पे ऑल आउट हो जाती है तो ऐसे में बैटिंग नहीं आएगा तो काफ़ी दिक्कत हो सकता है। बाकी किंचित शाह, निजाकत खान का यहाँ से ऑप्शन है जो कि team के कैप्टन वाइस कैप्टन है ये दोनों। बाकी बॉलिंग किंचित शाह थोड़ा कर लेते हैं लेकिन निजाकत खान बिल्कुल ही बॉलिंग नहीं करते हैं और बैटिंग से मुझे इतना इन पर ट्रस्ट आ नहीं रहा है। बाकी और कोई मुझे सेफ में पिक भी नहीं लग रहा है।
बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से तो हार्दिक पांड्या, वाई मुर्तुजा और एजाज खान को मैंने अपनी team में ट्राई किया। बाकी हार्दिक पांड्या को देखिए पिछले मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस था तो इस वजह से ट्राई किया है। बाकी ये वाई मुर्तुजा ए खान को रखा है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन ये लोग कर सकते हैं। बाकी हो सकता है इस मुकाबले में हार्दिक को ड्रॉप करके यहाँ से अपने team में चहल को भी ट्राई कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए तो पिच को देखते हुए पिच की बिहेवियर, क्योंकि पेसर को काफ़ी ज़्यादा पिच सपोर्ट कर रही है तो इस वजह से हार्दिक पांड्या को मैंने कंसीडर कर लिया है। बात करते हैं यहाँ बॉलिंग सेक्शन से तो देखिए भुवनेश्वर कुमार ओपनिंग में बॉलिंग करेंगे, काफ़ी ज़्यादा स्विंग होगी और पिच भी अच्छी खासी मतलब बाउंसर वगैरह से हेल्प कर रही है पेसर को, तो इस वजह से team में ट्राई कर रहा हूँ। बाकी अर्शदीप सिंह और आवेश खान को मैंने अपने team में ट्राई किया है। ऑप्शन की बात करते हैं यहाँ से देखिए यूजी चहल का ऑप्शन है, आप लोग चाहो तो इनको बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिलहाल के लिए तीन ही बॉलर के साथ मैं जा रहा हूँ। हाँ हाँ दोस्तों एक और चीज़ मैं बता दूँ, देखो फिर से रिकॉर्ड्स पे आता हूँ तो अगर आप लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हो ना तो बिल्कुल यहाँ से एक team में Ahaan Trivedi as a record देखकर इनको, और एक team में यहाँ से मैं बताता चलूँ आप लोगों को धनंजय राव को बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, काफ़ी बेहतर ये लोग रिकॉर्ड रखते हैं, ठीक है। बाकी फिलहाल के लिए तो ये team बन के रेडी हो रही है और मैंने यहाँ पे फिलहाल कैप्टन यहाँ पे रोहित शर्मा, वाइस कैप्टन लोकेश राहुल को बनाया है। अगर देखो इंडिया की team चेस करेगी तो हो सकता है मैं विराट कोहली को ड्रॉप करके अपने team में यहाँ से जडेजा या फिर यूजी चहल को भी ट्राई कर सकता हूँ, एक एक्स्ट्रा बॉलर। बाकी फिलहाल के लिए तो सेम team है, लेकिन बता दूं सेम team है नहीं, मतलब हाँ फाइनल team है नहीं, फाइनल team टॉस के बाद telegram पे ही दे पाऊंगा। तो फिलहाल देखिए कैप्टन रोहित हैं, वाइस कैप्टन राहुल हैं और कुछ ये खिलाड़ी मेरे team में रहने वाले हैं। लेकिन आप लोग यहाँ पे प्लीज़ ज्वाइन हो जाइए। देख सकते हो आप लोग गाइज, मैंने आप लोगों को बताया पिछला सात मुकाबला गाइज अल्ट्रा क्लीन स्वीप गया है, क्लीन स्वीप नहीं गाइज अल्ट्रा क्लीन स्वीप। बाकी आप लोग यहाँ पे ज्वाइन होगे तो आप लोगों के भी होप अच्छी विनिंग मैं करवाऊंगा, तो प्लीज़ यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू भी आ सकते हो, नहीं तो आप लोग क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख कर मुझको सर्च भी कर सकते हैं। तो होप आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, एंजॉय किए होंगे आप लोग, तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नेक्स्ट मुकाबले के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।